साथियों, जानकारों का कहना है कि करोना की ये नई लहर पिछले बार के मुकाबले जादा गंभीर है, इसके कारण संक्रम्र की संख्या काफी तेजी से बढ़ रही है, इसलिए हमें जादा सावधानिया बरतने की आवशक्ता है पिछले कुछ दिनों से दिल्ली पुलीस की हमारे कुछ साथी करोना पॉस्टिव पाए गए है, ये संख्या बढ़ती जा रही है जो की चिंता का विश्य है, पुलीस कर्मियों का करोना से उत्पन स्थिती से निपटने में एहम योगदान रहा है, दिल्ली पुलीस कर्मी इन कर्तब्यों का निर्वाहन करते हुए करोना वाइरस से अपना बचाओ भी करना हुगा, एक दूसरे के साथ काम करते हुए, जनता के बीच जाते हुए, वेरिफिकेशन करते हुए, चलान काटते समय, पिकेट पे ड्यूटी देते समय, अस्पिताल में आते जाते वक्त, करो तो एहतियात बरते से इस संभावना को कम किया जा सकता है आप अपने चेहरे पर N95 मास्क या 3-ply surgical मास्क लगा कर रखें पतले कपड़े से बना हुआ मास्क आपके लिए शायद पर्याप्त ना हो कम से कम दो परतों वाले मास्क को अवस्य पहने हमें एक दूसरे से उचित कोरी बना कर ही काम करना चाहिए अनिता यह हानिकारत सिध होगा अपने कारिस्तल पर शोशल डिस्टिंसिंग का ध्यान रखें वह अपने कारिस्तल या वहन आदी को सेनिटाइज करें और अपने हातों को साबुन से बार बार दोते रहें इमिर्टी बढ़ाने वाली चीजो जैसे अरुवेदिक काढ़ा, विटमिन सी, जिंक टैबलिट आदी का नियमित सेवन डॉक्टर की सला लेकर करते रहें स्वस्त रहने के लिए योग और वैयाम भी नियमित रूप से करें यह ध्यान रखें कि वैक्सीन लगाने के बाद भी आप कोई लापरवाही न करें भीर भार वाली जगों समाजिक कारिकरमों से बचें यहां तक कि अपनी डूटी के दौरान भी समाजिक दूरी बना कर रखें हमें अपनी सुरक्षा के साथ साथ अपने परिवार की सुरक्षा का विध्यान परस पर रखना चाहिए आप सुरक्षित रहकर ही दूसरों की रख्षा कर सकते हैं आपको यह बात ध्यान में रख लेनी चाहिए कि आपके सामने वाला संभावता करोना से संक्रमित हो सकता है किसी भी यूनिट का कर्मी अगर करोना पॉजिटिव होता है तो इसके लिए हमने यूनिट के सीनियर अफसर के साथ साथ पुलिस मुख्याले के अफसरों की भी सेवाएं निर्धारित की हैं ताकि अच्छा इलाज हो सके और हस्प्रताल में बेड मिलने में परशानी न हो पूरा दिल्ली पुलीस विभाग आपके साथ खड़ा है इसके लिए साथ वा बाइस मई 2020 को स्टैंडर्ड ओपरेटिंग प्रिसीजर्स जारी किये गए थे करोना को दिल्ली पुलीस परिवार में फैलने से रोकने वा उसके बचाओ के लिए सरकुलर नंबर साथ प्रटा 2020 में दिये गए दिशा निर्देशों का पालन करते हुए अपने को और अपने परिवार के सरद्शों को सुरक्षित रखे मैं यह भी अन्रोथ करना चाहता हूँ कि इन निर्देशों के अलावा भी जो भी आप उचे समझते हैं एक जिम्यदार अफसर होने के नाते वो कदम आप अबस उठाएं जिससे इस महमारी से सभी का बचाओ हो सके हमारा दिल की पुलीस के सुरूप में बढ़ोतरी हो सके मैं आपको आपकी मेहनत के लिए बढ़ाई देता हूँ और आपकी वो आपके परिवार की अच्छे सहत की कामना करता हूँ जैह हुनत